विश्व का सबसे बड़ा रहसे शिव मंदिर की प्राचीन गुफाएं हैं जिसमें वार्म होल्या स्टार गेट है वार्म होल्या स्टार गेट वो रास्ता होता है जिसके जरीये हम दूसरे लोकों वर दूसरे आयाम में पहुंच सकते हैं तेलंगाना के निजामाबाद शहर से 25 किलो मेटर दूरी पर एक गाउं है जिसका नाम है आमूर यहे गाउं एक उंची परवत माला की तलहटी में बसा हुआ है इस गाउं का नाम आमूर इसलिए बढ़ा क्योंकि तेलुगू भाषा में आरू का अर्थ 6 होता है और मूर यानी 3 और 6 और 3 मिलाने से 9 बनता है इन पहाडों पर 9 सिथ योगियों ने तब किया था इसलिए इसका नाम आमूर और इन पहाडों को नवनाथों की पहाडी या सिथों की पहाडी भी कहा जाता है इन पहाडों पर असंख्य गुफाएं हैं और उन्ही गुफाओं में से एक गुफा में अध्यन्त प्राचीन शिव मंदिर है जहां गुरु गोरक नातमत सेंद्रनाथ आदी नो रिशियों ने तब किया था इन गुफाओं से चुड़ी एक सत्यकथा है आज से लगभग 80 साल पहले उसी गाओं का एक किसान अपने पश्यों के लिए खास लेने उसी पहाडी पर चड़ गया और खास काट कर एक दो बड़े बड़े गठर बांग दिये उस पहाडी पर कई गुफाएं हैं और पास की गुफा से उसे कुछ साधू दिखाई दिये जैसे ही वह किसान उस गुफा के पास पहुंचा उन साधू ने प्रसाद लेने के लिए उसे गुफा के अंदर बुलाया और वह किसान उन साधूं के साध गुफा के अंदर चला गया वहाँ पर उसने कई दिव्य साधूं को भी देखा और एक बड़ा शिर मंदिर भी देखा लगभग एक घंटे तक उन साधूं के साध भजन करने के बाद उसे याद आया कि उसे तो गाईं के लिए खास लेकर पहाडी के नीचे जाना था वह तुरंत गुफा से बाहर की ओर जाने लगा एक दो साधू उसे गुफा के बाहर तक छोड़ने भी आई जैसे ही वह गुफा के बाहर निकला तो उसके घास के गठर गायब थे वह सुबय को घर से निकला था और अब तो बहर होने को आ रही थी उस किसान को प्यास भी लग रही थी इसलिए वह बिना घास के नीचे गाउं में अपने घर की ओर चल पड़ा रास्ते में उसे सब कुछ नया नया सा लग रहा था आश्चरे से अपना घर ढूंड कर जैसे ही वह अंदर गया तो अपनी और अपनी पतनी की बड़ी सी फोटो पर माला चड़ी हुई देख कर हैरान रह गया घर में सब नए लोग दिखाई दे रहे थे एक पल के लिए तो वह समझा की वह किसी दूसरे के घर में आ गया है लेकिन एक सतर साल के बुड़े ने उसे पहचान लिया और पापा कहकर गले लगा लिया वह किसान तब लगभग 30 से 35 साल का था लेकिन उसका बेटा अब सतर साल का हो चुका था यानि कि उस किसान के गुफा में बिताए हुए एक या डेड़ घंटे में इस पृत्वी के लगभग 50 साल बीच चुके थे इस परिवार के पोते पर पोते आज भी उसी गाउं में रहते हैं और इन पहाडियों के नीचे एक भूगर बजल की धारा भी बैती है जिसे स्थानियवासी पाताल गंगा कहते हैं जिसका पानी पीने के लिए देश विदेशों से लोग आते हैं और हमेशा बहुत लंबी लाइन लगी रहती है इस पाताल गंगा का पानी पीने से हृदय रोग से लेकर कैंसर जैसे असाद्य रोग भी ठीक हो जाते हैं कहते हैं आज भी वह नो सिथ उन पहाडियों में संचार करते हैं और उन गुफाओं में कैलाश से लेकर पाताल के सभी लोकों में जाने के गुप्त रास्ते हैं कमेंट्स करके जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्रीज इसे लाइक वर शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें